हेलो फ्रेंड्स, आज मैं अपने किचन में मटर पनीर कैसे करती हूँ वो बताती हूँ मेरे तरीके से। देखिए, एक, एक चम्मच मैंने जीरा ले लिया, धनिया, अक्खा अक्खा सब और काली मिर्च। पहले ये सबको गर्म कर लेंगे, बाकी तेज़पत्ता और जो लाल मिर्च ये सब बाद में, ठीक है। ये इसका पाउडर बना लूँगी मैं, ऐसे ही भून के ही करती हूँ, जैसे करती हूँ वैसे बता रही हूँ। तो बहुत टेस्ट लगता है, एकदम फ्रेश लगता है, ठीक है। गर्म हो गया, अब मैं उसको निकाल ली। अब एक चम्मच मैंने ऑयल डाल दिया और फिर जो जितने पनीर थे उसको थोड़ा फ्राई करके निकाल लूँगी। ये दो पैकेट पनीर है, दो पैकेट का पनीर को मैं थोड़ा ऐसे, हाँ, कच्चा नहीं तो ऐसे ही डालूँगी ना तो मुझे कच्चा जैसा लगता है, और ऐसे थोड़ा कलर आ जाएगा। थोड़ा फ्राई करके निकाल लेती हूँ तो मुझे टेस्ट उसका अच्छा लगता है। और अगर ज़्यादा थोड़ा फ्राई हो जाएगा तो पानी में डाल देने का, तो वही सॉफ्ट रहेंगे और कलर ऐसे ब्राउनिश आएगा, बहुत देखने में बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। मैं ऐसे सारे पनीर को छान के निकाल ली हूँ, तल के निकाल ली हूँ। अब देखिए मैंने तीन ऑनियन ले लिया और आठ ये क्या बोलते हैं उसको गार्लिक और थोड़ा सा जिंजर और हरी मिर्च, ये सब लेकर थोड़ा सा एक चम्मच या आधा चम्मच तेल में थोड़ा सा सौटे कर लूँगी। हाँ, थोड़ा सा हल्का इधर उधर उसको घुमा देने का, थोड़ा सा नमक डाल दी हूँ पकने के लिए। फिर इसको ग्राइंड करना है, ठंडा होने के बाद उसका पेस्ट बना दूँगी। इस तरह थोड़ा भून लेंगे उसको, मतलब अच्छी तरह से, ज़्यादा पकाएंगे नहीं, थोड़ा ही पका लेंगे। फिर धनिया पत्ता भी था, ज़्यादा काट दी थी, थोड़ा धनिया पत्ता भी इसमें डालकर इसको भी पीस लूँगी। थोड़ा बस घुमा रही हूँ, गर्म ताकि हो जाए थोड़ा सा। देखिए अब ऑनियन भी थोड़ा ट्रांसपेरेंट दिख रहा है ना, तो हो गया अपना निकाल लेने का भी। इस तरह उसको ज़्यादा कुछ पकाना ऐसा कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा गरम हल्का उसको भून लेने का, सौटे कर लेने का, ओके। ऐसे करके फिर निकाल लेने का एक प्लेट में, ठंडा होने के बाद मिक्सी में ग्राइंड कर लेना। और उसके साथ अभी मैं टमाटर भी डाल दूँगी, तीन टमाटर को मीडियम साइज़, ओके। उसको भी थोड़ा गर्म होने तक ऐसे तल लूँगी, अलट पलट लूँगी सब कढ़ाई में ही ऐसे इधर उधर कर लूँगी ताकि सब मिक्स हो जाए अच्छी तरह से, गर्म हो जाए ताकि टमाटर भी गर्म हो जाए, उस हिसाब से ऐसे कर लेने का। आप ऐसे बना कर देखोगे ना बहुत अच्छा लगता है, मार्केट से जैसे लाते हैं ना वैसे। और दो चार काजू भी उसमें पीस देने का। पहले से मेरे पास काजू का पेस्ट था, पाँच पाँच काजू पहले ही मैं ग्राइंड करके रख दी थी, आप भी ऐसे रख दीजिए उसका पाउडर।
फिर उसमें बाद में होने के बाद उसमें डालना है। इसलिए काजू को मैं उसमें भून कर नहीं बताई, काजू अलग से। अब ये मैंने फ्रोज़न मटर फ्रिज में रखी थी, वो आपको बता रही हूँ। ऐसा मेरा आइस वाला ऐसा हो गया तो उसको थोड़ा पानी डालकर धोकर निकाल लेने का। डेढ़ कप मेरा मटर है, फ्रोज़न मटर। आपके पास नहीं होगा मटर। देखिए अभी ये मैं बता रही हूँ कि अभी मैं ये ग्राइंड करने जा रही हूँ। थोड़ा हम ग्राइंड कर लेंगे, ठंडा हो गया। अगर ठंडा नहीं होगा, ज़्यादा आपको गर्म लगेगा ना तो दो चम्मच उसमें ठंडा पानी डाल देना, फिर ग्राइंड कर लेना। ठीक है, अब मैं एक चम्मच ऑयल डाल दी। आपको मैं बता रही थी, अगर मटर ऐसे फ्रोजन नहीं होगा तो आप उबाल कर मटर को रख लेना तो जल्दी हो जाएगा उसमें, पक जाएगा। नहीं तो ज़्यादा हम टाइम हम फिर मटर को भी कच्चापन रह जाएगा, पकाने की ज़रूरत है, ऐसा सब बोलेंगे ना, इसलिए मटर को उबाल कर अलग से निकाल लेने का। या तो फ्रोजन मटर था इसलिए कुछ नहीं। अब देखिए लवंग ले ली, पाँच लवंग और एक तेज पत्ता टुकड़ा कर दी हूँ और एक हरी मिर्च हरी मिर्च नहीं, ये हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, कुछ ये नहीं है। जीरा ले ली हूँ और एक सूखी मिर्च लाल, एक ही डाली हूँ, क्योंकि बस तड़का लगाना है। फिर इसमें जो हम पेस्ट में ग्राइंड करके रखी थी वो सब अभी डाल दूँगी और उसको अच्छी तरह से पहले भून लेंगे मसाले को जो हम ग्राइंड करके रखे हैं। एकदम अच्छी तरह से मिला लेंगे पूरा मीडियम आंच करके। उसके बाद जो ग्राइंड करके मैं रखी थी वो मसाला भी अभी उसी में ही डाल दूँगी। साथ में एक साथ सब उबल जाएगा, मतलब पक जाएगा पूरा, अच्छी तरह से कुक हो जाएगा। आप ऐसे जो धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं था तो मैं ऐसे ही जब भी बनाती हूँ रहता है, फिर भी मैं वो पाउडर नहीं डालती हूँ, फ्रेश डालती हूँ सब करके। देखिए अभी मैंने हल्दी नहीं डाला था ना इसमें, तो एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं। फिर एक चम्मच मिर्च पाउडर डाल दी, कलर अच्छा है, कश्मीरी लाल मिर्च। हाँ हाँ, जो हम मैं ग्राइंड करने के लिए बताई थी वो मसाला डाल दी हूँ, धनिया जीरा और काली मिर्च का पाउडर बनाकर इसी में डाल देने का, फिर सबको पकने देने का, अच्छी तरह से पकाने का। अभी इसमें कुछ पानी नहीं डालने का, पहले सब पका लेने का, जब हो जाएगा उसके बाद पानी डालने का। देखिए मैं अच्छी तरह से सब कर रही हूँ। अब उबाल आ गया दो चार, सूख गया मेरा पूरा ये। तो अभी गरम मसाला आपके पास होगा, गरम मसाला भी एक चम्मच ना आधा चम्मच डाल देना, मैंने एक चम्मच डाला, एक छोटा चम्मच। अब इसके बाद मटर डाल सकते हैं। अभी थोड़ा अगर लगा होगा तो थोड़ा पानी भी डाल देना अगर डार्क लग रहा है तो, क्योंकि अभी देखकर अपने को पानी भी डालना है। ग्रेवी तो पूरा पक गया है, मैं ढककर थोड़ा रख दी थी, पाँच मिनट इसको पका ली हूँ अच्छी तरह से। अब ये गाढ़ा हो गया, अब हमें पानी जितना चाहिए गर्म पानी साइड में करके रखिएगा और गर्म पानी भी डाल सकते हो, नहीं तो ठंडा पानी भी। ठंडा पानी डालोगे तो और थोड़ा पकाना पड़ेगा, उबालना पड़ेगा।
देखिए अब उबाल आ गया तो मटर भी डाल दी, जो फ्रोजन मटर मैंने धोकर रखी थी। आप भी उबाल कर मटर डाल देना अगर कच्चा मटर होगा तो। ये इसमें कच्चापन नहीं रहता है, कुछ नहीं, तुरंत धोकर डाल देने का। फिर अपना जो पनीर भी छान कर रखी थी, उसको भी पानी में रखी हूँ ताकि वो सॉफ्ट हो जाए थोड़ा, उसको भी डाल देने का निचोड़ के। देखिए अब पूरा हो गया मेरा। अब इसमें क्रीम डाल दी हूँ। आप क्रीम डालो ना, चाहे ना डालो तो भी चलेगा। क्रीम था मेरे पास तो मैंने डाल दिया दो तीन चम्मच। नहीं तो काजू का एक चम्मच अगर काजू का पेस्ट डाल दोगे तो सबसे बेटर है। सेम होटल के तरह लगता है, जैसे हम होटल से ख़रीद कर लाते हैं, खाने के लिए जाते हैं, वैसे सेम टेस्ट, सुपर लगता है ये। अब इसमें जितना भी मैंने जो छान कर रखा था पानी उसमें डाल दी हूँ, एकदम नरम हो गए हैं। जो ज़्यादा थोड़ा ब्राउन ब्राउन होता है तो थोड़ा कड़क हो जाता है, वो भी नरम हो जाता है इसमें। तो फिर इसमें से डाल देते हैं तो एकदम सॉफ्ट लगता है। अब मैंने देखो निचोड़ के पानी उसमें सब डाल दिया, ऐसे पानी में भिगो देने का, तो कुछ झंझट नहीं, एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं और टेस्ट भी अच्छा लगता है, दिखने में भी अच्छा लगता है कि हाँ थोड़ा फ्राई किया हुआ है। नहीं तो ऐसा मुझे लगता है कि ऐसे ही मैं डाल दूँगी, अगर बिना तले डालूँगी तो कच्चा लगता है, तो मतलब ऐसा मुझे लगता है। तो मैं तो कभी भी कुछ भी करती हूँ तो ऐसे पनीर को छान लेती हूँ, थोड़ा तल लेती हूँ, फिर उसके बाद डाल देने का। इस तरह से अब तो पूरा हो गया है। बस अब मैं हम, तड़का लगाऊँगी। पूरा अभी मेरा हंड्रेड परसेंट सब हो गया। बस बटर डालकर तड़का लगा दूँगी। नमक नहीं डाली थी, एक चम्मच नमक डाल दी। अब इसके वो बड़ी हाँ, बड़ी जो मिर्च को मैं भून कर रखी थी ना तल कर, वो अगर चाहो तो रह भी सकता है, देखने में अच्छा नहीं लगता इसलिए वो निकाल दी। तेज़पत्ता भी निकाल दी और वो काली लाल मिर्च को भी निकाल दी। ठीक है, इस तरह अब पूरा मेरा हो गया है। अब देखिए मैंने काजू ये पेस्ट बता रही हूँ कि आपको जो पहले बताई थी, काजू पेस्ट भी एक चम्मच डाल दी। ऐसे आप पहले से सब पीस कर रखोगे ना तो कोई झंझट नहीं होता, बस तुरंत फटाफट सब डाल देने का। अब मैं तड़का लगाऊँगी, मेरा फाइनल सारा हो गया। अब मैं बटर थोड़ा डाल दूँगी, एक क्यूब बटर, और उसमें सिर्फ धनिया पत्ता काट कर रखी थी, धनिया पत्ता और दो हरी मिर्च, उसी का ये छौंक लगाते हैं। और थोड़ा चाहो तो हींग भी डाल सकते हो, चुटकी भर हींग। ये मैंने बटर ले लिया और थोड़ा पिघलने के बाद उसमें दो हरी मिर्च डाल दूँगी और धनिया डाल दूँगी, बस उसमें डाल देने का, फिर थोड़ा घुमा देने का, हो गया अपना, बस रेडी। अब सर्व करने के लिए रेडी, खाने के लिए रेडी। देखिए धनिया पत्ता मैंने काट कर ऐसे डाला। ये टेस्ट इतना ज़बरदस्त लगता है ये मटर पनीर का, आप खाते रह जाओगे। करके देखिए एक बार।
देखिए, यही तेज़पत्ता है, ये तेज़पत्ता को निकाल देने का, नहीं तो इसे काला काला लगता है ना, फिर आपको लगेगा ये क्या है। देखिए, मैंने डाल दिया जो छौंक लगाई थी बटर का। ये है मटर पनीर और बटर वाला पनीर, मटर पनीर, ठीक है। आपको कैसा लगा बताना। मैं इस तरह से ही खाती हूँ, तो मैं चाहिए कि ये बता दूँ आपको। कितना देखने में गाढ़ा लग रहा है, एकदम डार्क लग रहा है, होटल जैसा, और टेस्ट भी उसी तरह। आप ऐसे ही बना कर देखिए, फिर बताना। अगर पसंद आए तो लाइक कमेंट करके भी बताइए, फिर सब्सक्राइब करें या ना करें वो आपकी मर्जी। ये तेज़पत्ता को मैंने निकाल दिया, ठीक है। अब मैं सर्व करने जा रही हूँ, ठीक है। आपको पसंद आए तो कमेंट करिए।